So hello everyone, welcome to next tip. काफी मजेदार टिप है। ये टिप का नाम है the rule of forgetting curve. The rule of forgetting curve काफी लोगों को ये टिप नहीं पता होगी या काफी लोगों को पता भी होगी तो ये टिप कोई बताता नहीं है, क्योंकि ये टिप अगर तुमको पता पड़ गई तो मान लो 90% of the chances of you getting a rank will increase. Trust me, आपके 90% चांसेस बढ़ जाएंगे कि आपका rank आएगा। ध्यान से समझेंगे, बहुत ही मजेदार टिप है, इस डायग्राम के मदद से समझाऊंगा। और अगर आपने टिप लगा ली तो किसी भी माई के लाल में दम नहीं है कि तुमको रोक ले rank लाने से। भाई बहुत ही मजेदार टिप है, ध्यान से समझेंगे। देखो जैसे जैसे टाइम आगे बढ़ता है दो चीजों का तुमको दो चीजें समझनी है, एक होती है इंफॉर्मेशन और दूसरा होता है टाइम। दो चीजों को तुमको मैनेज करते हुए चलना है whenever you are studying a ca final या whenever you are studying a CA exam, you need to balance between the two thing. Number one is a time and number two is the information. देखो इंफॉर्मेशन मतलब क्या, जो तुम पढ़ाई कर रहे हो उसको मैं कहता हूं इंफॉर्मेशन। जो भी इंफॉर्मेशन है, जो भी तुम पढ़ाई कर रहे हो, जो भी तुम सब्जेक्ट्स पढ़ रहे हो, that is an information, right? Now whatever the things you are studying, you need to retain it in your brain, right? जिसका ज्यादा रिटेंशन होगा उसके ज्यादा मार्क्स स्कोर होंगे। जिसको जितनी ज्यादा चीजें एग्जाम हॉल में लिख पाएगा उतने ज्यादा मार्क्स आएंगे, यू बिलीव इट, राइट? अब रिटेंशन पावर किस बेसिस पे काम करती है वो चीज पे हम डिस्कस करेंगे कि तुम्हें चीजों को कैसे ज्यादा देर तक रिटेन करके रखना है, बिकॉज जिसका ज्यादा रिटेंशन उसके ज्यादा मार्क्स और उसकी rank आएगी। क्लियर कट फंडा है। अब देखो मैं बता रहा हूं रिटेंशन कैसे बढ़ाना, तो ये जो फॉरगेटिंग कर्व है ये प्रूवन फैक्ट है भाई, ये मैं नहीं बोल रहा हूं, ये साइंटिस्ट लोगों ने प्रूव करके दिया है कि यार ये फॉरगेटिंग कर्व इस तरीके से काम करता है। अब इसका टाइमलाइन भी रहता है, इसके बहुत डीप डाइव एनालिसिस है, बट मैं ज्यादा डीप में नहीं जाऊंगा, बट हाँ तुमको एक बेसिक बता दूंगा ताकि यार तुम rank के प्रति आगे बढ़ जाओ और तुम्हारी rank आ जाए। अब देखो सबसे पहले देखते हैं कि क्या हो रहा है। सबसे पहले तुम जब फर्स्ट रीडिंग करते हो, जब भी तुम फर्स्ट रीडिंग करते हो तो यार इसका फॉरगेटिंग कर्व एकदम ही फास्ट मूव ऑन होता है। तुम देख रहे हो कितनी फास्ट तुम ये चीजों को भूल जाओगे, एकदम फटाफट फटाफट भूल जाओगे, करेक्ट। अब जैसे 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 अब तुम उसको रिवाइज करोगे, से फॉर एग्जांपल मैंने यहां पे आ गया, मैं यहां पे भूल गया, है ना। अब जैसे ही अगर मैंने यहां पे एक और रिविजन कर लिया तो फिर से मेरा उस पॉइंट पे आ गया। जैसे कि मेरा for example information retain, this is a hundred percent information, ये हंड्रेड परसेंट है, करेक्ट। अब जैसे ही मैंने फर्स्ट रीडिंग किया, मैं धीरे धीरे इसको एक दिन, दो दिन, तीन दिन, चार दिन, चार दिन बाद मैं इसको भूल जाऊंगा। से फॉर एग्जांपल यहां पे आ गया, दिस इज अ फिफ्टी परसेंट, मेरा रिटेंशन पावर है फिफ्टी परसेंट। अब मैं यहां पे फिफ्टी परसेंट तक के फिफ्टी परसेंट ऑफ द चीजें याद है, अब मैं फिफ्टी परसेंट चीजें भूल चुका हूं। हाँ, अब अगर मुझे उसे 100% पे लाना है तो मुझे फिर से उसे स्टडी करना होगा। अब ये इंपॉर्टेंट है कि ये दो टाइमलाइन के बीच में आपको गैप समझना होगा कि ये दो टाइमलाइन के बीच का गैप कैसे आपको आइडेंटिफाई करना है। ये आपको खुद के इंटरनल स्ट्रेंथ के बेसिस पे you need to understand it, you need to do an experiment. अगर आपने एक्सपेरिमेंट कर लिया अपने आप पे तो मान लो भाई आप 100% rank लाके देते हो, मैं स्टैम्प पेपर पे आपको लिख के दे सकता हूं। आपको क्या एक्सपेरिमेंट करना है, देखो आपको ये एक्सपेरिमेंट करना है कि आपने से फॉर एग्जांपल एक चीज पढ़ी, कोई भी सब्जेक्ट पढ़ा, उसके बाद what you need to do is you need to take a gap of one day, two day, three day, four day, और उसके बाद तुम उस चीज को रिकॉल करके देखो। अब ये सब्जेक्ट टू सब्जेक्ट भी वेरी हो सकता है, पर्सन टू पर्सन वेरी होता ही है, बट हाँ से फॉर एग्जांपल अगर कोई थियरी सब्जेक्ट पढ़ रहे हो तो उसका फॉरगेटिंग कर्व बहुत फास्ट हो सकता है, प्रैक्टिकल सब्जेक्ट पढ़ रहे हो उसका फॉरगेटिंग कर्व स्लो हो सकता है। तो आपको आपके थियरी सब्जेक्ट और प्रैक्टिकल सब्जेक्ट के लिए फॉरगेटिंग कर्व आइडेंटिफाई करना है कि मेरा फर्स्ट रीडिंग किया, उसके बाद ओरिजिनल लर्निंग के बाद मेरे को कितने टाइम बाद फर्स्ट रिव्यू करना है, मैं कितने टाइम बाद 50% पे आ जा रहा हूं। ये टाइम गैप आपको फाइंड करना है, ये जो टाइम लैप्स है ये आपको निकालना होगा कि मेरे को 5 दिन बाद फिर से उस सब्जेक्ट को रिवाइज करना है to bring it to 100%। But जब भी आप ये फर्स्ट रीडिंग करते हो, जब भी आप ये फर्स्ट रीडिंग करते हो, आपको बहुत कम टाइम लगता है। से फॉर एग्जांपल ओरिजिनल रीडिंग को आपको लगेगा 1 आवर, तो फर्स्ट रिव्यू को आप करने को it would hardly take a 10 minutes, but 10 minute में आप फिर वो ओरिजिनल इंफॉर्मेशन रिटेन के लेवल पे आ गए। आपने देखा कि यार इन दोनों के बीच का मेरे को गैप कितना है, 10 दिन है, तो 10 दिन बाद आप फिर से उस सब्जेक्ट को रिवाइज कर लो ताकि आप 100% रिटेंशन पावर पे आ जाओगे। अब आपको फर्स्ट रीडिंग और सेकंड रीडिंग के बीच का फिर से वो गैप निकालना है कि मैं कितने एवरेज ड्यूरेशन पे भूल रहा हूं। ये टाइम से फॉर एग्जांपल 10 दिन है तो इससे ज्यादा रहेगा, ये it will be around 20 days. It again depends on the type of memory you have and the type of retention power you have. It varies from person to person. ठीक है, it varies from person to person, it varies from subject to subject. But ये जो चीज है बहुत ही मजेदार चीज है। अगर ये चीज में अगर आप सक्सेसफुल हो गए, लिख के देता हूं स्टैम्प पेपर पे, rank गारंटीड है भाई। तो फर्स्ट ये तुमको क्लियर है। सेकंड तुमको टाइम गैप देखना पड़ेगा कि दोनों के बीच के कितना रखें। थर्ड टाइम गैप कितना रखना है। और अगर तुम इस बेसिस पे, इस फ्रीक्वेंसी पे सब्जेक्ट को रिवाइज करोगे तो कहीं ना कहीं तुम्हारी rank पक्की है। अब सर दिक्कत ये आती है कि मैं रिवीजन कैसे करूंगा, या दिक्कत ये आती है कि सर मेरे पास इतना टाइम ही नहीं होता कि मैं उस बेसिस पे अगर इस, इस सीक्वेंस के बेसिस पे अगर मैं रिवाइज करूंगा तो यार मेरा सब्जेक्ट छूट जाएगा। तो what you need to do is you need to do a cumulative revision. आपको सोने के पहले उस सब्जेक्ट को देना, देखना है, बिकॉज इंपॉर्टेंट क्या होता है, जो भी आप, अ, स्टडी करते हो वो आपके सबकॉन्शियस माइंड में छपना चाहिए ताकि वो एग्जाम में जाके आपके, अ, आपको फटाफट हेल्प आउट करे, या लिखने में वो आंसर्स अंदर से आना चाहिए आंसर्स, तब जाके मजा आता है। और ये अगर आपने फॉरगेटिंग कर्व, इस कर्व के बेसिस पे आपने अपने आप को समझ लिया तो भाई दुनिया की कोई भी ताकत नहीं रोक सकती rank लाने से। भाई बता रहा हूं, फॉलो कर लो इस चीज को, this is very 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 important thing. कोई नहीं बताएगा, Ranker को भी पता होता है तो वो लोग इस तरीके से कभी सोचे नहीं होंगे कि हाँ यार मैं इस तरीके से ही काम कर रहा था। And you will also find out कि once your first reading is done you will forget the most of the things. आप बोलते हो कि यार मैं काफी सारी चीजें भूल गया, मुझे याद ही नहीं आ रही। क्यों? क्योंकि आपने फॉरगेटिंग कर्व के हिसाब से काम नहीं किया। अगर आपने फॉरगेटिंग कर्व के हिसाब से काम किया तो आपने जिस दिन से स्टडी करना स्टार्ट किया है और जिस दिन आपका फर्स्ट रीडिंग भी कंप्लीट हो जाएगा, if you are following this rule, on the basis of that, the day you end up the end up your studies of first reading, you'll say that कि I am 100% prepared to give a paper. आप मुझे कभी भी कहीं पे भी बिठा दो, मैं पेपर देने के लिए तैयार हूं, मेरी rank आएगी। क्यों? क्योंकि तुमने इस ग्राफ को फॉलो किया। तो ये रिटेंशन पावर का और टाइम बेसिस का ये ग्राफ काम करता है। अब ये जनरल साइकिल होती है कि एक पर्सन ऑन एन एवरेज 7 दिन में जो भी 80% ऑफ द चीजें होती है वो भूल जाता है। थ्योरी सब्जेक्ट का जनरली क्या होता है कि अगर ऑन एन एवरेज 7 दिन में अगर बंदे ने रिवाइज नहीं किया उसे अच्छे से तो वो 80% ऑफ द थिंग्स भूल जाता है। I am talking about a normal memory, और इसलिए मैं बोल रहा हूं कि इस बेसिस पे काम करो। काफी इंपॉर्टेंट टिप है, मजेदार टिप है, दोस्तों के साथ शेयर करो। अगर सीरीज नहीं ली है तो भाई रुको मत, प्राइस बहुत इसका हाइप हो जाएगा थोड़े दिनों बाद। प्लस हाँ, अभी आप फटाफट ले लो, बहुत ही नॉमिनल प्राइस पे दे रहा हूं। आइडिया है कि हम फोड़ के दिखाएंगे, हम दिखा देंगे कि हम किसी से कम नहीं अगर हम ये सब चीजों पे काम करेंगे तो। So thanks for watching. Lot of videos are gonna be coming on the series of rank versus no rank. और अगर आपने अभी तक के मेंटरशिप पोर्टल पे नहीं गए हो या मेंटरशिप पोर्टल के बारे में आपको नहीं पता है तो आप CA Monk website पे जाओ, आपको मेंटरशिप पोर्टल के बारे में मिल जाएगी काफी सारी इंफॉर्मेशन। और this is gonna be changing your journey, this is gonna be a revolution for you. Stay connected, lot of things are gonna be coming. Bye bye, take care.